नमस्कार बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से एक नए वीडियो पर दोस्तो आज के इस वीडियो में एक बार पुनह आप सभी देख रहे हैं मोदी जी का ड्रीम प्रोजेक्ट कासी विश्वना धाम कोरिडोर दोस्तो आज का या वीडियो लगभग धाई मिनट का होगा लेकिन जानकारी आपको पूरी मिलेगी इसलिए हमारे वीडियो को बिना स्कीप किये अंत तक अवस्य देखिये और चैनल को सब्सक्राइब भी कर लिया करिये ताकि और भी आने वाली वीडियो की अपडेट सबसे पहले आपको देखने के लिए मिले आईए वीडियो को स्टार्ट करते हैं दोस्तों मैं आपको बता दू की जेटी का काम फुर्ड कर लिया गया है और अब फिनिसिंग का काम सुरू होना है सीडियों का काम भी जलासिन घाट पर काफी तेजी से कराया जा रहा है जहां घाट से आने वाले स्रधालू बाबा का दर्सन कर आसानी से आसिरवाद ले शकेंगे इसमें मंदिर चौक, टोरिस्ट सेंटर, मुमुच्छु भवन और कुछ दुकानों के धाचे का काम पुर्ड हो चुका है परिसर में 34 फिट उचाई वाले चार गेट होंगे जिन में से एक गदोलिया गेट है अगर इस्थितियां ठीक रही तो निर्धारिस समय तक काम पुर्ड हो जाएगा इसी महीने में पत्थर लगाने का काम भी पूरा हो जाएगा गुलाबी पत्थरों की नकासी दार खुबसूरती उभर कर सामने आ रही है धाम छितर की इमारतों की दिवारों पर बालेस्वर के पत्थर सज चुके हैं जो काफी खुबसूरत दिख रहे हैं कासी विश्वना धाम कोरिडोर प्रधान मंतरी मोदी जी का द्रीम प्रोजेक्ट है उनके इस प्रोजेक्ट का सपना सकार हो रहा है इसमें खुदाई के दौरान लगभग 60 से अधिक छोटे बड़े मंदिर मिले थे जिने सहेच कर रखा गया है और उन्हें कोरिडोर से जो प्रोजेक्ट हो चुका है